जय माता दी। आप सबका आपके अपने चैनल Nature Desires में स्वागत है। Navratri के नौवें दिन यानी आखिरी दिन माँ भगवती के नौवें स्वरूप देवी सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना की जाती है। माँ सिद्धिदात्री अपने भक्तों को सभी प्रकार की शक्तियाँ प्रदान करती हैं। माता का ये स्वरूप सभी दिव्य आकांक्षाओं को पूर्ण करने वाला है। इस दिन विधि विधान से माँ सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और रोग, शोक एवं भय से मुक्ति मिलती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने माँ सिद्धिदात्री की पूजा कर सभी प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त किया था। माता की ही कृपा से भोलेनाथ का आधा शरीर देवी का हुआ था। इसी कारण वे इस लोक में अर्धनारीश्वर नाम से भी प्रसिद्ध हुए थे। आइए जानते हैं नवमी तिथि के शुभ मुहूर्त। नवमी तिथि प्रारंभ होगी तीन अक्टूबर 2022 को शाम चार बजकर सैंतालीस मिनट पर और नवमी तिथि समाप्त होगी चार अक्टूबर को दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर। उदया तिथि के कारण नवमी का पूजन और पारण चार अक्टूबर को ही किया जाएगा। महानवमी पूजन के शुभ मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त प्रातःकाल सुबह चार बजकर तिरपन मिनट से पाँच बजकर इकतालीस मिनट तक। प्रातः संध्या प्रातःकाल पाँच बजकर सत्रह मिनट से छः बजकर तीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। विजय मुहूर्त होगा दोपहर दो बजकर छब्बीस मिनट से तीन बजकर चौदह मिनट तक। अमृत काल है शाम चार बजकर बावन मिनट से छः बजकर बाईस मिनट तक। गोधूली मुहूर्त है शाम छः बजकर तेरह मिनट से छः बजकर सैंतालीस मिनट तक। रवि योग होगा पूरे दिन। माता का स्वरूप। माता की चारों भुजाओं में गदा, चक्र, डमरू और कमल का फूल विराजमान है। माता को बैंगनी रंग अत्यंत प्रिय है। इस दिन माता को नौ प्रकार के फूल अर्पित करना व मिठाई का भोग लगाने से माता जल्दी प्रसन्न होती हैं और भक्तों के सभी कष्टों का नाश करती हैं। भक्त इस दिन कन्या पूजन कर माँ दुर्गा को विदा करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कन्या पूजन के बिना Navratri की पूजा अधूरी मानी जाती है। आइए जानते हैं माँ सिद्धिदात्री की पूजा विधि, मंत्र, आरती और पौराणिक कथा के बारे में। माँ सिद्धिदात्री की पूजा विधि। Navratri की समाप्ति के साथ नवमी का दिन बेहद खास होता है। इस दिन रोजाना की तरह ही सूर्योदय से पहले स्नान कर साफ और सुंदर वस्त्र धारण कर लें। सर्वप्रथम गणेश पूजन और कलश पूजन कर माँ सिद्धिदात्री की पूजा प्रारंभ करें। माता को पंचामृत से स्नान करवाएं। फिर माता को नौ प्रकार के फूल, अक्षत, कुमकुम, सिंदूर, पान, सुपारी आदि अर्पित करें। माता को हलवा, पूड़ी व चने का भोग लगाएं। इसके बाद माँ सिद्धिदात्री की कथा का पाठ करें और फिर अंत में आरती कर कन्या पूजन करें। नौ कन्याओं को माता का प्रसाद खिलाएं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दो से दस वर्ष तक की कन्या में माँ दुर्गा साक्षात वास करती हैं। इस तरह माँ सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना करने से माता जल्दी प्रसन्न होती है और भक्तों की सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण करती है। माँ सिद्धिदात्री मंत्र।
या देवी सर्वभूतेषु माँ सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ सिद्धिदात्री की आरती। जय सिद्धिदात्री माँ, तू भक्तों की दाता, तू भक्तों की रक्षक, तू दासों की माता। तेरे नाम से मन की होती है शुद्धि, कठिन काम सिद्धि करती हो तुम। जभी हाथ सेवक के सिर धरती हो तुम। तेरी पूजा में तो ना कोई विधि है, तू जगदम्बे दाती तू सर्व सिद्धि है। रविवार को तेरा सुमरन करे जो, तो सब काज उसके करती है पूरे, सभी काम उसके रहे ना अधूरे। तुम्हारी दया और तुम्हारी ये माया, रखे जिसके सिर पर मैया अपनी छाया। सर्व सिद्धि दाती वे है भाग्यशाली, जो है तेरे दर का ही अम्बे सवाली। हिमाचल है पर्वत जहाँ वास तेरा, महानंदा मंदिर में है वास तेरा। मुझे आसरा है तुम्हारा ही माता, भक्त की है सवाली तू जिसकी दाता। माँ सिद्धिदात्री व्रत की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने माँ सिद्धिदात्री की पूजा कर सभी प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त किया था तथा उनका आधा शरीर नारी का हो गया था, इसलिए उन्हें अर्धनारीश्वर के नाम से भी जाना जाता है। वैदिक शास्त्रों के अनुसार जब पूरे ब्रह्मांड में अंधेरा था, यानी कोई संकेत नहीं था, तब उस अंधकार से भरे ब्रह्मांड में ऊर्जा का एक छोटा सा किरण प्रकट हुआ। धीरे धीरे इस किरण ने अपना बड़ा आकार लेना शुरू किया और अंत में इसने एक दिव्य नारी का रूप धारण किया। ये कोई और नहीं बल्कि स्वयं माँ सिद्धिदात्री थी। माँ सिद्धिदात्री ने प्रकट होकर त्रिदेवों को जन्म दिया, तब ब्रह्मा, विष्णु और महेश प्रकट हुए। ऐसा माना जाता है कि माँ ने सृष्टि का निर्माण किया था। वहीं दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार जब सभी देवी देवता महिषासुर के अत्याचार से परेशान हो गए थे, तब त्रिदेवों ने अपने तेज से माँ सिद्धिदात्री को जन्म दिया था, जिन्होंने महिषासुर का वध कर तीनों लोगों को महिषासुर के अत्याचार से बचाया था। धन्यवाद। आशा करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल Nature Desires को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और कमेंट में जय माता दी लिखना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता दी। आप सबको Navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं।